उत्तर प्रदेश में लगातार उत्तर प्रदेश की सरकार विकास की गंगा बहाने के वादे कर रही है। उत्तर प्रदेश में इस वक्त 11 एक्सप्रेसवेज बन चुके हैं, लेकिन हम स्मार्ट सिटी लखनऊ की एक तस्वीर आपको दिखाएंगे। ये देखिए, ये राजधानी लखनऊ का एक दृश्य है और मैं जहाँ पर इस वक्त खड़ा हूँ इस जगह को पुराना लखनऊ बोलते हैं। और पुराने लखनऊ से आप ये जो नाव देख रहे हैं, इस नाव के उस तरफ जाने के लिए फैजुल्लागंज वो इलाका उधर लगता है, उधर जाने के लिए कोई भी रास्ता नहीं है। रास्ता था कुछ दिनों पहले, ये रास्ता देखिए, ये पीपे का जो पुल है, ये पीपे का पुल था, लेकिन अब ये पीपे का जो पुल है वो टूट चुका है। और उसके बाद से यहाँ पर जो स्थानीय हैं, एक तरफ से दूसरी तरफ जाने के लिए वो इस नाव का सहारा लेते हैं, क्योंकि और कोई रास्ता नहीं बचा है इनके पास। मजबूरी इतनी है, समस्याएं इतनी हैं, रोज़ अप डाउन करना है और खाली बच्चों को ही नहीं, बुजुर्गों को ही नहीं, छात्रों को भी। और आप देखिए कुछ बच्चे जो इस वक्त स्कूल से छूटे हुए हैं वो अब अपने घरों के लिए उनको जाना है और घरों की तरफ जाने के लिए उन्होंने इस नाव का सहारा लिया है। लगातार ये जो समस्या है ये बढ़ रही है और लोग यहाँ पे काफ़ी परेशान हैं, क्योंकि उनके सामने और कोई भी रास्ता नहीं बचा हुआ है कि अब हम कैसे अपने घर की तरफ जाएंगे, कैसे आगे जाएंगे, आ, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, आ, सरकार के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन हमारी तरफ से ये कोशिश है, प्रयास रहेगा कि हम एक बार इस नाव में चल के लोगों की समस्याओं को जाना जाए, उनकी समस्याओं को समझा जाए कि आखिर ये दिक्कत कब से हो रही है। हालांकि एक अहम चीज़ ये भी बताई गई है कि लगातार ये जो पुल है ये हर साल इस जगह पर बरसात के समय पर टूट जाता है और टूटने के बाद यहाँ पर जो स्थानीय लोग हैं, जो जिनका रोज़ का काम है एक तरफ से दूसरी तरफ जाने का, वो नाव का सहारा ही लेते हैं। हर साल ये पीपे का जो पुल है वो टूटता है और इस साल भी ये जो पीपे का पुल है वो टूटा है। फिलहाल नाव पर सब लोग सवार हो चुके हैं और अब ये जो नाव का सफ़र है वो शुरू हो चुका है। बहुत दूर तो नहीं है, लेकिन हाँ रास्ता बहुत कठिन है। कठिन इसलिए क्योंकि इस वक्त जहाँ पर उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में ट्रांसपोर्टेशन के कई सारे सिस्टम हैं, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में मेट्रो चल रही है, उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जगहों पर फ्लाईओवर्स बनाए गए हैं, वहाँ पर अगर लोगों को एक तरफ से दूसरी तरफ जाने के लिए नाव का सहारा लेना पड़ रहा है, ये अपने में एक बड़ी समस्या है।
बहुत पब्लिक परेशान है।
और अब इसका रास्ता क्या होगा, कैसे इसका रास्ता खुलेगा, ये देखना अहम होगा। कुछ लोगों से बात करेंगे। चाचा, कहाँ से आ रहे थे आप? क्योंकि मैंने अभी देखा कि आप भी इस नाव के सहारे अब दूसरी तरफ जाने का रुख जो है वो कर रहे हैं।
उससे पार उसी पार जा रहे हैं। बहुत गरीब आदमी है यह परेशान बहुत है। मेरी बात जो है समझिए, हाथ पांव जोड़ रहे हैं। बहुत आके मीडिया वाले चले गए, बहुत भी चले गए।
हम्म,
आप आ गए, चलो आप ही इतना मदद कर दीजिए। बच्चे पढ़ने का दिक्कत बहुत हो रही है।
हम्म,
अब बताओ वहाँ से आते हैं जाते हैं हैं तो बहुत दिक्कत है भैया। आप आप देख
कब ये पुल टूटा? क्या ये सुनने में आता है कि हर साल ये पुल इसी तरह से टूट जाता है?
हाँ हर साल यही होता है, हर साल यही होता है, हर दिक्कत।
हाँ।
और दो चार महीने तक के, हाँ चार छः महीने तक के जब ये बने, चलते रहो फिरते रहो, परेशान है, मजदूर आते हैं जाते हैं बेचारे, पचासों रुपया खर्चा और दस रुपया आने जाने का लगता है भैया।
अच्छा। हाँ। हम्म। हम्म। एक तरफ का दस रुपया।
हाँ दोनों तरफ के दस रुपया।
अच्छा। तो आप लोग का घर इधर ही है क्या?
हाँ तो आते हाँ इसी तरह हाँ इधर फैजुल्लागंज है इधर ही।
दूसरी तरफ फैजुल्लागंज ये इलाका लगता है। हाँ।
हाँ मेरा मकान भी यही तरफ है, मगर अब बीमार हन भैया, दवाई लाना है, टिकिया टैबलेट जो है मिलता यही है।
अच्छा। हाँ। और रात बिरात क्या होता है? अगर रात बिरात कोई समस्या हो गई?
अरे कुछ बातों ना मालिक की नज़र आती है, क्या करें, रोते हैं पीटते हैं कि क्या करें, ना आने के जाता है ना साधन है भाई, नाव रात का तो बंद हो गई, तो अब क्या करें।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
कोई बच्चा होने वाला है, कोई मैडम के क्या होने वाला है, क्या आफत है, हर चीज़ की दिक्कत है, उठा रहे हैं,
हम्म। हाँ। नहीं तो ये जब पुल टूटा, क्योंकि पता चला अभी तीन चार दिन पहले शायद ये पुल टूटा हुआ, तो उसके बाद कोई यहाँ बनाने देखने दाखने कोई कुछ
कोई नहीं आवत है, आवत है बस आए चले गए, आए चले गए, कोई हमको नहीं सुनी जा रही भैया।
हाँ।
हाँ
और ये नाव इसी तरह से शाम तक चलती करती, क्योंकि रात में
यह तो हाँ चलती रही ना शाम तक के चला कर।
तो लगातार जो समस्या है वो बढ़ती जा रही है और जो स्थानीय हैं उनकी दिक्कत ये है क्योंकि एक तरफ से दूसरी तरफ जाना है, चाहे इलाज के नाम पर हो, चाहे घर का राशन लेने के नाम पर हो या फिर पढ़ाई के नाम पर हो, सबको एक तरफ से दूसरी तरफ जाना है और रास्ता सिर्फ एक है, ये नाव का ही सहारा है और इसी नाव के सहारे जा रहे हैं लोग।
हाँ
आ, माता जी, कब से समस्या ये हो रही है और क्या दिक्कत है?
बताओ,
ये हो गए हैं महीना पंद्रह दिन हो गए हाँ ई का हटाए।
हम्म, हम्म,
पंद्रह दिन हो गए हुए हटाए पुल।
एक महीना हो चुके हैं भाई, चार महीना
हाँ हाँ।
हम्म,
चली, पाँच महीना तक के बारिश भरे है तना रहे, जब पानी बाढ़ आ जाए हो सकता है छः महीना बीत जाए।
हाँ चार पाँच महीना चली है अभी। हाँ चलिए। जब पानी बाढ़ आ जाए तब हट जाते पुल।
हम्म। तो कोई
हाँ छः महीना
तब।
देखने उखने नहीं आता है क्या चाचा?
कोई नहीं आए हो चले गए भैया, आए चले गए। हाँ।
अच्छा।
अब भैया आप चले आए हो तो आदमी पीछे से कहीं से आप सुन नहीं पाए हो कि बहुत आए मीडियम वाले देख कर चले गए हैं, ये कुछ नहीं होगा, तो अब क्या करें, झगड़ा करें।
हाँ। हाँ। हम्म। तो देख रहे हैं आप, ये स्थिति है राजधानी लखनऊ की। कुछ बच्चे भी हैं जो पढ़ाई करके पूरी करके अपनी आज की क्लास को पूरा करके अब इस नाव के सहारे अपने घर जा रहे हैं।
हाँ भाई
बेटा कहाँ पढ़ते हो आप लोग?
लाजपत नगर में।
लाजपत नगर में। कितनी दूर है यहाँ से स्कूल?
बहुत घंटा घर के आगे।
बहुत दूर है।
बहुत बच्चे जाते हैं यहाँ से,
घंटा करके आ गया। तो पहले कैसे जाते थे? क्या पहले इस पुल से जाते थे?
नहीं पुल लगा था उससे जाते थे।
हाँ, उससे जाते थे। अब इसी नाव का सहारा। कितने दिन से नाव से जा रहे हो?
जा रहे हैं लगभग एक महीना हो गया।
घर इधर ही है तुम लोगों का? अच्छा। और भी लोग हैं, और भी बच्चे तुम्हारे साथ के हैं जो इधर
बहुत जने हैं
बहुत जने जाते हैं बहुत लोग मतलब मेरी तरफ़ से
से उधर पढ़ने? हम्म, हम्म,
बहुत बच्चे आते जाते हैं,
बहुत बच्चे जाते हैं।
हम्म। लेकिन ये पुल का कुछ बना होना नहीं है अभी तक।
कोई नहीं।
हम्म,
आते हैं सब देख के चले आते हैं बस।
हम्म।
बस आवत हैं देख कर चले जाते।
तो आप देखिए राजधानी लखनऊ का ये हाल है, जहाँ पर जो समस्याओं के नाम पर निराकरण करने के वादे काफ़ी हैं, विकास की गंगा बहाने के वादे काफ़ी हैं और बहुत दूर नहीं है, यहीं से सात से आठ किलोमीटर पर मुख्यमंत्री कार्यालय है, सारे बड़े अधिकारियों के ऑफिसेज यहीं पर हैं, सारे विकास की इबारत जो है वो वहीं इमारतों से लिखी जाती हैं।
सब कुछ है भैया।
लेकिन वहीं से सात से आठ किलोमीटर की दूरी पर ये पीपे का पुल जो है वो टूटा हुआ है और इस पीपे के पुल टूटने के कारण एक तरफ से दूसरी तरफ जाने के लिए लोग इंतज़ार करते हैं कि कब नाव आएगी, कब हम अपने दूसरे रास्ते पे पहुंचेंगे, वहां पर अपनी खरीदारी करेंगे, इलाज कराएंगे, पढ़ाई पूरी करेंगे, स्कूल जाएंगे, दवाई लेंगे और उसके बाद फिर वापस अपने घर की तरफ आएंगे।
अरे कुछ ऐसे से
लेकिन रास्ता सिर्फ एक ही है, नाव का सहारा ही है और कोई भी सहारा नहीं है।
कुछ कुछ है।
और इस तरह की कई सारी जो नाव है वो भी चल रही है जो इधर से उधर लोगों को पहुंचाने की आ, जो उनका जो रास्ते जो पहुंचाने का जो प्रयास है उनका वो लग रहा है। और दूसरी तरफ हम आपको दिखाना चाहेंगे कि अब ये नाव जो है वो फैजुल्लागंज की तरफ पहुंच रही है और वहां पर आप देखिए पेड़ के नीचे लोग बैठे हुए हैं, इंतजार कर रहे हैं कि नाव जल्दी से आए और हम आगे चलें।
अरे बहुतन के जान चली गई इमरजेंसी भैया। हमारे साले की भर्ती है बताओ ऑपरेशन करी।
हाँ।
हमारे साले की भर्ती बताओ ऑपरेशन कल कैसे गए जब नाव आई है तब उनका लेके गए हैं। बहुतन की जान चली गई अब क्या करी? अब जब नाव आई है अब भर्ती है वहाँ बलरामपुर में तो क्या करें?
नहीं तो क्या आप लोग इसकी कोई शिकायत विकायत नहीं करते? यहाँ से तो विधायक भी बीजेपी से ही है।
तो शिकायत तो अब किससे से गए आए वोट लेन कहना हाँ ये पुल बनेगा ये बनेगा वो बनेगा वो काम नहीं करेगा काम खत्म।
हाँ, कोई देखने दाखने नहीं आता है।
का कोई देखे नहीं आओ तो भैया गरीब कहाँ कोई सुनना हम आप लोगों साथ पाँच जोड़ी तक किसी हाल में बन जाए भैया दिक्कत है दूर हो जाए।
हम्म। दूसरी तरफ देखिए लोग बैठे हुए हैं इंतजार में कि नाव पहुंचे जल्दी से और हम दूसरी तरफ इस नाव के सहारे जो पुराना लखनऊ का हिस्सा लगता है वहां पर पहुंचे और अपना जो भी खरीदारी है या फिर दवाई है, जो भी काम है वो किया जाए।
और मैन पुराना है लखनऊ यो थोड़ा नवा है।
लेकिन पुराने लखनऊ का ही दोनों हिस्सा है, पुराना लखनऊ का ही ये फैजुल्लागंज भी है और पुराने लखनऊ का ही ये चौक का इलाका है। फैजुल्लागंज से चौक जाने के लिए नाव का सहारा लेना पड़ता है क्योंकि और कोई भी उपाय नहीं है।
अब बताओ साले हमरे भर्ती है।
फिलहाल नाव जो है वो अब दूसरे छोर पर पहुंच रही है, ये फैजुल्लागंज का जो छोर है वहां पर पहुंच रही है और लोग जो हैं देखिए इंतज़ार कर रहे हैं, उनसे भी बात करेंगे, बात करने की कोशिश करेंगे और जानते हैं कि कितनी समस्याएं हैं, कब से इंतज़ार कर रहे थे, क्या दिक्कतें हो रही हैं, क्या दिक्कतें नहीं हो रही हैं।
अरे बन जाए भैया बहुत आवत है देख कर चले जाने बहुत दिक्कतें हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं।
जाओ। लागा जाओ किनारे।
और भाई परेशानी बहुत बड़ी देखो पानी गिरा अभी कहाँ है?
हम्म हम्म
अभी देखो ना हुआ से हुआ तक
मतलब ये पानी इस तरह से जब भर जाता है तो ये पुल वाली जो दिक्कत है वो और बढ़ जाती है और आप लोग नाव से ही आते जाते हैं।
हाँ पानी अभी और बढ़ी अभी तो पानी गिरबे बरसबे नहीं किया है।
हम्म
अभी बारिश कहाँ हुई? देखो अब अब जो अच्छी चाल इधर हुई।
हम्म हम्म देखिए ये राजधानी लखनऊ का नज़ारा है, राजधानी लखनऊ का, जहाँ से थोड़ी ही दूर पर मुख्यमंत्री आवास है, मुख्यमंत्री कार्यालय है, कई सारी जो सरकारी अधिकारी हैं वो बैठते हैं और सारी चीज़ों का जो लेखा जोखा है वो बनाया जाता है।
और क्या?
आइए बात करते हैं लोगों से।
बात करते हैं।
हाँ कितनी परेशानियाँ चल रही
भैया क्या दिक्कत है, कब से ये दिक्कत आप लोगों को झेलनी पड़ रही है और क्या नाव का ही रास्ता है?
अरे दिक्कत है नाव के रास्ता है पुल का कोई रास्ता नहीं चार पाँच महीने तो नाव ही का रास्ता है।
हम्म कहीं आप लोग ने कोई इसकी शिकायत विकायत नहीं करी?
बता रहे हैं भैया
अरे बहुत शिकायत हुई है ऑनलाइन कंप्लेनें हुई हैं सब अप्लीकेशनें दी गई हैं मगर कभी कोई सुनवाई नहीं होती इस
नहीं सुनत है।
हम्म कोई देखने नहीं आता।
पर। पुल भी नहीं सही बना था पुल में कहा अगले साल अभी यही मर गया रहा था गिर के भी मर गया है।
हम्म अच्छा।
जय
हम्म
कभी कोई मतलब कभी कुछ होता ही नहीं है इस पर।
हम्म तो सच्चाई की तस्वीर देखिए। और अब दूसरी तरफ से जो फैजुल्लागंज वाले लोग हैं वो अब इस नाव में बैठ करके अब पुराने लखनऊ का जो रास्ता है उसको तय करेंगे, क्योंकि पुल है नहीं, साइकिल भी जाएगी। देखिए भाई साहब को दूध देने जाना है दूसरी तरफ, और ये भी इसी नाव के सहारे दूसरी तरफ जाएंगे। चलिए हम लोग भी उस तरफ चलते हैं। लेकिन ये तस्वीर जो है ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी दिक्कतें भरी तस्वीरें हैं और इन तस्वीरों से ये साफ सिद्ध होता है कि कहीं ना कहीं जो बातें कही जा रही हैं वो बातें पूरी नहीं हो रही हैं। हालांकि पूरी तो हो रही हैं लेकिन पूरी तरीके से पूरी नहीं हो रही हैं। आइए हम लोग आगे चलते हैं।
चार पाँच महीने ऐसे ही रहेगा।
हाँ, इसी तरह से रहेगा ये, इसी तरह से रहेगा अभी ये। थोड़ा आप आगे आ जाइए जरा, थोड़ा इधर आ जाइए। क्या कह रहे हैं?
ये पाँच छः महीने ऐसे ही रहेगा।
हाँ, क्यों ऐसे क्यों रहेगा?
हाँ। यूँ रहेगा जैसे कि अभी एक त्यौहार पड़ रहा है मुहर्रम पुल हटा दिया जाता है फिर जैसे बार बारिश हो रही है तो पानी कहीं का भी छोड़ा जाएगा गंगा का या घाघरा का कहीं का भी पानी बढ़ सकता है।
हाँ, आगे आ जाइए, आगे आ जाइए, थोड़ा आगे आ जाइए। हाँ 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 हाँ, मतलब जब जब पानी का लेवल बढ़ता है तब तब ये जो पुल है उस पुल को हटा दिया जाता है।
हाँ। हटा दिया जाता है। हाँ फ़िलहाल मैं यहाँ का नहीं रहने वाला हूँ।
हम्म लेकिन आपने भी तो नाव की सवारी कर ली यहाँ पर आकर के, धन्य हो गए आप।
हाँ मैं सू कल ही तो हाँ, मतलब हम तो आए थे यहाँ घूमने हम सूचना विभाग से हैं।
अच्छा,
जी सूचना विभाग।
सूचना विभाग में काम करते हैं
जी।
तो हाँ अच्छा, तो आप अपने मंत्री से क्यों नहीं शिकायत करते हैं?
मंत्री मंत्री का काम करते हैं। जहाँ जहाँ नहीं तो अपने मंत्री से शिकायत करते हैं मंत्री जी जब चाहेंगे जब पुल बनेगा पुल बनेगा तो गैला फिर एक एक हो जाएगा।
हाँ हम्म
सुन तो रहे हैं यही कि पुल बन जाएगा।
यहाँ तो परमानेंट पुल की जरूरत है। ये पीपे वाले पुल से मुझे लगता नहीं कि काम चलेगा, क्योंकि ये तो हर साल टूट जाता है।
हाँ हर साल हाड़ ही आता है टूट गया था
हाँ दादा, कई बार चक्कर मारते हो इधर से उधर आप?
अब एक बार गए हम एक बार आएंगे भी।
ये
अच्छा, ये इसी तरह से चला करता है रोज,
हम्म। हाँ पचासों साल से यही चल रहा है।
हाँ ये रोज चलेगा।
सालों से चल रहा है।
पचासों साल से यही चल रहा है।
अरे
पचासों साल से चल रहा है ये। अब ये
तो सच्चाई सुनिए आपकी, पचासों साल से यही चीज यहाँ पर चल रही है और पचासों साल से ये जो लोग हैं इसी नाव के सहारे एक तरफ से दूसरी तरफ जाने को मजबूर हैं, क्योंकि और कोई साधन और कोई रास्ता नहीं है। जब बरसात का मौसम आता है, पानी का लेवल बढ़ता है, तो ये जो
और साधन हो सकता है। जैसे कि
पुल है, इस पुल को हटा दिया जाता है और उसके बाद लोग मजबूरी में एक तरफ से दूसरी तरफ जाने के लिए नाव का सहारा लेते हैं, इलाज के लिए, शिक्षा के लिए, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, कुछ सामान खरीदने के लिए। और कोई भी उपाय और कोई भी रास्ता उनके पास नहीं है, वो सिर्फ इस नाव के सहारे जाते हैं। और अब हम दूसरी तरफ जा रहे हैं, वहाँ पर भी देखिए लोग खड़े हैं, वो भी इंतज़ार कर रहे हैं, नाव वहाँ पहुँचेगी तो फिर हम इस तरफ आएंगे। लेकिन ये तस्वीर जो है ये अपने में काफ़ी भयावह है, काफ़ी दिक्कतों भरी है, पानी का लेवल भी ज़्यादा है, कभी कोई बड़ा हादसा हो सकता है। लेकिन अब देखना ही होगा कि शासन प्रशासन इस पर कब जागता है। कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं नितिन, prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।